युवा है तैयार, इस बार लाएंगे तेजस्वी सरकार। शायद इस तरीके का Exit Poll हमने साफ तौर पर देख लिया है, लेकिन अब बारी है खुलेआम नतीजा देखने की। हालांकि अभी रुझान चल रहा है, नतीजे आने बाकी है, लेकिन रुझानों में क्या चल रहा है ये प्रवीर जी हम लोगों को साफ साफ बताएंगे। जी प्रवीर जी,
Tejashwi Yadav ने नरेंद्र मोदी को पछाड़ दिया है, क्योंकि ये चुनाव तेजस्वी वर्सेस नीतीश नहीं हो रहा था। आपको भी पता है, जितने होर्डिंग और बैनर लगे हुए थे, सिर्फ नरेंद्र मोदी का चेहरा हर जगह दिख रहा था। तो हम कह सकते हैं कि Tejashwi Yadav ने मोदी जी को पछाड़ दिया। Tejashwi Yadav जहां यानी कि महागठबंधन अभी 50 सीटों पर आगे चल रही है, वहीं पे NDA मात्र 23 सीटों पर आगे है।
ये तो मतलब आधे से भी कम है।
अरे भैया, ये देखिए, जो हमको तो लग रहा है कि जो tej pratap yadav सुबह सुबह कह रहे हैं कि 160 प्लस, तो कहीं 160 प्लस मत हो जाए। अभी तक 76 सीटों का पहले रुझान है वो सामने आए हैं, जिसमें RJD 51 प्लस हो गई। अभी 50 था, देखिए 51 हो गया। जो रफ्तार से RJD आगे प्लस आगे चल रही है, महागठबंधन आगे चल रहा है, वहीं NDA 25 सीट पीछे यानी कि 23 पर अटकी हुई है। और अगर बात करें NDA में तो जदयू 9 सीट पर आगे है और भाजपा 13 सीट पर आगे चल रहा है और हम एक सीट पर आगे चल रहा है। वहीं महागठबंधन की बात करें तो RJD 31 सीटों पर आगे है और कांग्रेस 17 सीटों पर है। और जो हम पार्ट, सॉरी हम नहीं, जो वाम दल हैं वो 4 सीटों पर आगे बढ़त बनाई हुई है। ये जो आंकड़ा है वो बैलेट पेपर का है।
ये आंकड़ा बैलेट पेपर का है, लेकिन ये तो रुझान है, नतीजे आने बाकी हैं। नतीजे में क्या होगा? कैसा लग रहा है कि बिहार का इस बार सरकार सच में Tejashwi Yadav ही होंगे या फिर कोई और नया चेहरा बनेगा?
देखिए देखिए देखिए
जिस तरीके से नीतीश कुमार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी चुनाव प्रचार कर रहे थे, लगातार कोशिश कर रहे थे कि बिहार में इस बार और बाहर आए, फिर से एक बार नीतीश कुमार आए, क्या बिहार की जनता ने सच में नीतीश कुमार को नकारा है?
देखिए, नीतीश कुमार 15 साल से बिहार के मुख्यमंत्री थे और मुख्यमंत्री होने पर जो उनके खिलाफ एक नकारात्मक जो आक्रोश था लोगों के अंदर, चाहे वो चमकी बुखार का मामला हो, चाहे बाढ़ का मामला हो, चाहे कोरोना के कोरोना काल में भी नीतीश कुमार ने कई फैसले ऐसे थे जिन्होंने गलत उठाए, जैसे प्रवासी मजदूरों को वापस नहीं लाना, कोटा से स्टूडेंटों को नहीं लाना, और उस मुद्दे को Tejashwi Yadav ने जिस तरह से उठाया और वो लगातार जो क्षेत्र में हैं वो बने रहे हैं। और आंकड़ा अभी हम आपको बता देते हैं, 78 सीटों पर पहले रुझान सामने आ गए हैं, NDA 24 सीट पर आगे हो गई है, लेकिन महागठबंधन डबल का आंकड़ा 52 सीटों पर आगे चल रही है, जबकि अदर्स के खाते में 2 सीट अभी आगे चल रहे हैं। और ये पहले रुझान जो है, यह हमेशा माना जाता था कि नौकरी करने वाले भाजपा को चाहते हैं, NDA को चाहते हैं, लेकिन ये जो आंकड़ा दिखा रहा है कि नौकरी करने वाले भी अब की बार महागठबंधन सरकार कर रहे हैं और tejashwi yadav के समर्थन में है। जो भी आंकड़ा होगा सबसे पहले हम आपके पास लेकर आएंगे, हर अपडेट सबसे पहले।
एक समान एक वेतन के नाम से जिस तरीके से लोगों ने वादा किया था कि इस बार जो एक समान एक वेतन की बात करेगा हमारा वोट वहीं जाएगा, शायद बैलेट पेपर का जो रुझान आ रहा है वो दर्शा रहा है कि नीतीश सरकार इसमें फ्लॉप साबित हुई है।